Hello everyone, welcome to my channel Norcet Aiims. जी हाँ दोस्तों, अभी अपना टारगेट क्या चल रहा है sir? Rajasthan C H O class number रहने वाली है ये चौदह नंबर। इससे पहले आज तक हमारी क्लास नहीं देखी तो प्रीवियस में जाके आप हमारी सारी क्लास दे सकते हो। Norcet Aiims यूट्यूब चैनल पे आपको सी एच ओ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और शुरू का वीडियो स्किप मत करना, आपको एक बहुत मोटिवेशनल थॉट बोलता हूँ, ठीक है, जिससे आपको हर हालत में सी एच ओ बनाएगा, ठीक है। तो बात सुनो मेरी, बात यह है कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। जी हाँ, आपको एक ही बात बोलता हूँ कि मेहनत आप इतनी खामोशी से करो, चुपचाप आप इतने भयंकर तरीके से पढ़ो कि आपके पास अभी टाइम नहीं है। आपका एग्ज़ाम है उन्नीस फरवरी को। आपका एग्ज़ाम कब है सर? उन्नीस फरवरी को एग्ज़ाम है। उन्नीस फरवरी के एग्ज़ाम के आज की तारीख में दिन बचे पूरा एक महीना। एक महीने के अंदर आप सब कुछ छोड़ दो जो चीज़ आपको पढ़ाई से थोड़ी दूर लेके जाती है। तो चाहे वो कुछ भी हो, चाहे आपका आराम हो, चाहे आपकी थोड़ी जॉब हो, कुछ भी हो, आप एक बार उसको रोक दो और एक महीने अपने आप को टाइम दे दो। वन मंथ अपने आप को टाइम दे दो ज़िंदगी को बनाने के लिए, ज़िंदगी को बनाने के लिए। क्योंकि मेरे दोस्त ये मौका बारी बारी में नहीं आने वाला, क्योंकि राजस्थान के अंदर ये वैकेंसी लास्ट है और आपकी एज भी हो गई है और सी एच ओ के अंदर इतना कोई ज़्यादा सिलेबस नहीं आता जितना एक एम्स का एग्ज़ाम में आता है। नॉरसेट का एग्ज़ाम क्रैक करना बहुत हार्ड है, इसलिए सी एच ओ का एग्ज़ाम आप आसानी से क्रैक कर सकते हो एक महीने दिन रात, यानी कि लगातार पढ़ के। और लगातार आपको पढ़ना होगा, खाना खाना छोड़ना होगा, नींद लेना छोड़ना होगा, सब कुछ छोड़ के सिर्फ पाँच घंटे आप नींद लो, एक टाइम या हल्का आप खाना खाओ और दिन रात इतनी पढ़ो, इतना पढ़ो कि आपका पड़ोसी, आपका दोस्त जो अभी हॉस्पिटल के अंदर काम कर रहा है या जो अभी तक पढ़ाई नहीं कर रहा, उसको भी लगे कि यार तू सी एच ओ कब बन गया, तू तो मेरे साथ ही रहता था, तूने तो कहीं से कोचिंग भी नहीं ली और तू एग्ज़ाम आया तो तेरा सी एच ओ के अंदर अच्छी रैंक है, क्या ये चमत्कार है? जी हाँ, उसको चमत्कार नहीं, ये मेहनत है आपकी खामोशी से जो कि सफलता आपकी शोर मचाएगी। इसलिए दोस्त अभी से लग जाओ, सब कुछ छोड़ दो और अपने लिए नहीं, अपने जीवन के लिए, अपने घर वालों के लिए। आपने तीन चार लाख रुपए लगा के नर्सिंग की है, बस उसका फल पाने के लिए आप पढ़ नहीं सकते, आप एक महीने मेहनत नहीं कर सकते अपने जीवन को बनाने के लिए। सरकारी नौकरी बहुत अच्छी होती है, आप सोच के देखो, ठीक है। और मैं तो यही बोलना देना चाहता हूँ, और पढ़ना तो आपके ही हाथ में है और मेरा तो काम आपको केवल मोटिवेट करना और पढ़ाना है, ठीक है। कंटेंट की कोई कमी नहीं है मेरे यूट्यूब चैनल पे, आपको वो सारा कंटेंट मिलेगा जो आपको सीएचओ बना देगा। और मैं भी दिन रात आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ आप मेहनत कीजिए, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि आपके जितने भी दोस्त हैं उनके पास चले जाए और हमें भी बेनिफिट मिले और आपको भी बेनिफिट मिले। मैं लगातार आपके लिए क्लास लेके आऊँ, ठीक है। तो आज का अपना पहला नंबर क्वेश्चन है जो आपको राजस्थान सीएचओ हर हालत में बनाएगा। क्या है पहला क्वेश्चन कि इनमें से कौन सी आईयूसीडी यानी कि इंट्रा यूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है जो 10 साल के बाद बदलनी पड़ती है, यानी कि एवरी 10 ईयर के अंदर क्या करनी पड़ती है, चेंज करनी पड़ती है। एवरी 10 ईयर के अंदर चेंज करनी पड़ती है 10 ईयर के अंदर। तो इसके अंदर कौन सी ऐसी कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है? तो पहली कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है कॉपर टी 200, दूसरी कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है कॉपर टी 200 ए, तीसरी डिवाइस है कि कॉपर टी 300 ए, या डी ऑप्शन कह रहा है नॉन ऑफ the above. चार ऑप्शन आपके सामने हैं, कमेंट आप अभी करो, चारों के चारों आप ऑप्शन बताओ कि इसमें से कौन सा राइट है, चाहे आपको आए या ना आए, क्योंकि याद रखना मेरे दोस्त आपकी नेगेटिव मार्किंग है अब की बार, और नेगेटिव मार्किंग बचने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लास देखनी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा आपको एमसीक्यू करना होगा ताकि आपकी क्या बने सर, प्रैक्टिस बने, आपकी क्या बने, प्रैक्टिस बने। इसलिए आप एमसीक्यू कीजिए, चाहे आपके पास प्रीति अग्रवाल बुक हो, चाहे आपके पास पी आर यादव बुक हो, चाहे आपके पास मिशन सी एच ओ हो, कोई सी भी बुक हो, लगातार उसके अंदर क्या करो, ऑब्जेक्टिव आप एमसीक्यू करो और हमारी क्लास आपके लिए बेनिफिट है। तो मैं देख रहा हूँ कि सभी बच्चों के राइट आंसर आ रहे हैं। Dear future community health officer, अगर टेन ईयर के अंदर कोई भी आपसे आईयूसीडी पूछ ले तो और इसके अंदर ऑप्शन हो कॉपर टी थ्री हंड्रेड ए, तो आंख बंद करके आप उस पर आंसर टिका देना, आपका राइट आंसर होएगा, आपका राइट उत्तर आंसर होगा, आपको गलत कोई नहीं कर सकता और आपको सीएचओ बनाएगा ऐसे क्वेश्चन है, क्योंकि एक क्वेश्चन आपकी ज़िंदगी बना सकता है और एक क्वेश्चन अगर आपने गलत की दिए कर दिया तो ज़िंदगी को बिगाड़ भी सकता है, क्योंकि आपकी नेगेटिव मार्किंग अब की बार रहने वाली है। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करो, सिलेक्शन आपका ही होगा अब की बार, ठीक है। लेके चलता हूँ आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि natural method of the family planning, family planning का नेचुरल मेथड कौन सा है, यानी कि जिसके अंदर आप ना ही मेडिसिन दे रहे हो, ना ही कोई और कोई बैरियर मेथड यूज कर रहे हो, केवल नेचुरल मेथड है किसका, फैमिली प्लानिंग का। तो I hope आप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे और इसके ऑप्शन के इस ऑप्शन को भी समझ के आप अपना राइट आंसर बताओ कि नेचुरल मेथड क्या है फैमिली प्लानिंग का। मैं भी जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपके साथ मैं भी मोटिवेट हो रखा हूँ, मैं भी फास्ट फास्ट पढ़ा रहा हूँ। I hope आपको समझ में आ रहा है, अगर आप कहोगे तो मैं स्लो पढ़ा लेता हूँ, ठीक है। तो ए ऑप्शन कह रहा है कि कैलेंडर मेथड, बी ऑप्शन कह रहा है कि कॉन्डोम, सी ऑप्शन कह रहा है आईयूसीडी, डी ऑप्शन कह रहा है ओसीपी। तो इसके अंदर नेचुरल मेथड कौन सा होता है फैमिली प्लानिंग का? चार ऑप्शन आपके सामने है, आप अपना राइट आंसर बताओ कि सर इनमें से नेचुरल मेथड कौन सा है फैमिली प्लानिंग का। और मैं सभी से एक बार फिर रिक्वेस्ट कर देना चाहता हूँ, प्लीज़ आज वाली क्लास को, आज वाली क्लास को आपके जितने भी नर्सिंग के साथी हैं, जितने भी नर्सिंग के ग्रुप हैं, जहां भी हो क्लास को शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि वो भी कैंडिडेट अपने साथ जुड़ सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अपनी क्लास को देख सकें। तो I hope मैं आपसे उम्मीद रखता हूं जितने भी बच्चे मेरी क्लास देखेंगे वो क्लास को शेयर आज ज़रूर करोगे, मेरे लिए करोगे, अपने खुद के लिए करोगे, ताकि मैं डेली आपके लिए क्लास लेके आ सकूँ। ठीक है, तो नेचुरल मेथड क्या है फैमिली प्लानिंग का, सभी ने अपना राइट आंसर बताया और मैं भी अपना राइट आंसर बता देता हूँ कि सर कैलेंडर मेथड क्या है, नेचुरल मेथड है फैमिली प्लानिंग का, क्योंकि इसके अंदर आपको भी पता है ओवुलेशन कितना दिन होता है, 12 से 14 दिन। जो नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल आती है उससे पहले क्या होता है, ओवुलेशन होता है, और उससे पहले जो बीच का पीरियड होता है वो अनसेफ होता है। उससे पहले और बाद के अंदर जो अपने मेथड यूज़ करते हैं फैमिली प्लानिंग का, तो उसको क्या बोला जाता है, नेचुरल मेथड बोला जाता है। कॉन्डम ये क्या है, ये नेचुरल नहीं है। आईसीडी क्या है, ये एक हार्मोनल कॉपर टी डिवाइस है। ओसीपी एक हार्मोनल टेबलेट है जो कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज लिया जाता है। तो I hope ये दो नंबर क्वेश्चन आप आसानी से समझ गए होंगे, गलत आप नहीं करोगे, क्योंकि मेरे दोस्त गलत करने पे आपकी नेगेटिव मार्किंग अब की बार जाएगी और घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा अभी प्रैक्टिस कीजिए ताकि गलत आपके क्वेश्चन ना जाए। और आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा नेचुरल फैमिली प्लानिंग का मेथड है। सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंट है, ऑप्शन चेंज है कि इनमें से कौन सा मेथड है जो नेचुरल है, किसका, फैमिली प्लानिंग का मेथड। तो इसके अंदर पहला ऑप्शन कह रहा है ब्रेस्ट फीडिंग, दूसरा ऑप्शन कह रहा है इंट्रायूट्राइन डिवाइस, सी ऑप्शन कह रहा है वेसेक्टोमी, डी ऑप्शन कह रहा है ट्यूबेक्टोमी। चार ऑप्शन आपके सामने है, इसके अंदर कौन सा मेथड है नेचुरल मेथड है फैमिली प्लानिंग का। तो मैं देख रहा हूँ सभी future community health officer right answer दे रहे हैं कि सर नेचुरल मेथड की बात करूँ तो ब्रेस्ट फीडिंग क्या है, नेचुरल मेथड है किसका, फैमिली प्लानिंग का। क्योंकि हमने देखा है कि जो मदर अपने बच्चों को six month continue, six month continue breast feeding करवाती है तो उनके अंदर क्या होता है, डिले मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है, और डिले मेंस्ट्रुअल साइकिल आने के कारण ओवुलेशन नहीं होता, और ओवुलेशन नहीं होगा तो क्या नहीं होगी, प्रेगनेंसी नहीं होगी। तो ये क्या है, एक नेचुरल मेथड है किसका सर, फैमिली प्लानिंग का। तो I hope ये क्वेश्चन समझ गए होंगे, ठीक है, गलत नहीं करोगे। इंट्रायूट्राइन डिवाइस आपको भी पता है, आईयूसीडी, वेसेक्टोमी जो मेल के अंदर करते हैं स्टरलाइजेशन, और ट्यूबेक्टोमी जो फीमेल के अंदर स्टरलाइजेशन करते हैं, ठीक है, उसको बोला जाता है। तो I hope आप ये समझ गए होंगे। ठीक है, लेके चलता हूँ आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे ये रहा, स्क्रीन पे आपकी ये रहा। और क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लगातार ब्रेस्ट फीडिंग कितने महीने तक प्रेगनेंसी को रोकती है। कंटिन्यू ब्रेस्ट फीडिंग यानी एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग आपकी कितने मंथ की होती है? सिक्स मंथ की होती है। एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कितने मंथ की देनी चाहिए? सिक्स मंथ देनी चाहिए। छः महीने तक बेबी को नो नो वाटर, नो खाना, नो फूड कुछ भी नहीं देना। तो एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग आपसे पूछ रहे कितने मंथ का आप आंसर दोगे? सिक्स मंथ का। और मैं पूछना चाहता हूं कि आप लगातार ब्रेस्ट फीडिंग करोगे तो कितने महीने तक प्रेगनेंसी को रोकता है? ए ऑप्शन कह रहा कि बारह मंथ, बी ऑप्शन कह रहा नाइन मंथ, सी ऑप्शन कह रहा है कि सिक्स मंथ और डी ऑप्शन कह रहा है नॉन ऑफ the अब इजी सा क्वेश्चन है जो आपने पीछे वाला कंसेप्ट आपने समझ लिया तो ये क्वेश्चन भी आपका राइट होगा। और मैं देख रहा हूँ कि सभी सी एच ओ के राइट आंसर आ रहा है, आपका सिलेक्शन अब की बार श्योर है। ठीक है, तो क्या सर अगर आप एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कितने मंथ तक की करवानी होती है? सिक्स मंथ तक करवानी होगी। तो सिक्स मंथ करवानी होगी तो प्रेगनेंसी को भी कितने मंथ तक रोकेगा? सिक्स मंथ तक रोकेगा। तो सी ऑप्शन सर इसका राइट होगा। और आपका भी सभी का सी ऑप्शन राइट था। मुझे ये देख के बहुत अच्छा लगा कि आपका नॉलेज दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है और आपका सी एच ओ में सिलेक्शन अब की बार कंफर्म होता ही जा रहा है। ठीक है, लेके चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्या है कि which is the permanent method of the family planning. Family planning का परमानेंट मेथड कौन सा होता है? ठीक है, जिसके बाद अगर वो मेथड करने के बाद आपको बारी बारी में मेथड यूज नहीं करना पड़ता, परमानेंट मेथड हो जाता है। ए ऑप्शन कह रहा है कि कॉपर टी, बी ऑप्शन कह रहा है tubectomy and vasectomy, C option कह रहा है oral pills, B D option कह रहा है ब्रेस्ट फीडिंग। मैं आपको कॉन्ट्रासेप्टिव से क्वेश्चन ऐसे इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि पिछली बार कॉन्ट्रासेप्टिव से दो तीन क्वेश्चन आए थे, क्योंकि सी एच ओ का काम ही होता है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर फैमिली प्लानिंग को मेंटेन करना, और फैमिली प्लानिंग से क्वेश्चन आएंगे ही सी एच ओ को। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जो भी क्वेश्चन ला रहा हूँ अकॉर्डिंग टू सिलेबस ला रहा हूँ। ठीक है, तो which is the permanent method of the family planning क्या है? तो सभी सी एच ओ के राइट आंसर आ रहे हैं और मैं भी अपना राइट आंसर बता देता हूं कि सर परमानेंट फैमिली प्लानिंग का मेथड है ट्यूबेक्टोमी एंड वेसेक्टोमी। फीमेल के अंदर करेंगे तो ट्यूबेक्टोमी और मेल के अंदर करेंगे तो वेसेक्टोमी। ठीक है, ये बात आपको नोट में कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फैमिली प्लानिंग से क्या क्वेश्चन है, इसके अंदर मैं दो तीन क्वेश्चन आपको बताऊंगा कि पहला ऑप्शन है कि फुल फॉर्म बताओ एन एस वी। ठीक है, एन एस वी की फुल फॉर्म क्या है? तो ए ऑप्शन कह रहा है कि non steroidal vasectomy, B option कह रहा है non surgical vasectomy, C option कह रहा है नॉन स्कैल्प वेसेक्टोमी, ठीक है, और डी ऑप्शन कह रहा है all of the above. D option कह रहा है कि सर इसके अंदर ऑल ऑफ the above.
ठीक है, और मैं देख रहा हूँ कि सभी फ्यूचर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के राइट आंसर आ रहे हैं कि सर एनएसवी की फुल फॉर्म क्या है, तो एनएसवी की फुल फॉर्म है non scalp vasectomy. C answer जिस बच्चों ने दिया उनका क्या है सर, राइट आंसर आ रहा है। और मैं देख रहा हूँ आप सभी का ओवरऑल ज्ञान है, बहुत अच्छी बात है फ्यूचर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर। ठीक है, लेके चलता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पे है, क्या है कि एमटीपी करवाएंगे, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, जिसके अंदर कंसेंट किन से लिया जाता है, यानी कि आप कंसेंट लोगे डॉक्टर या नर्सिंग ऑफिसर या फिर सीएचओ कंसेंट लेगा, वो किससे लेता है, एमटीपी करवाते हैं तब। तो ए ऑप्शन कह रहा है वाइफ से ओनली, बी ऑप्शन कह रहा है कि हस्बैंड से ओनली, सी ऑप्शन कह रहा है बोथ, और डी ऑप्शन कह रहा है नॉन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं। तो एमटीपी करवाते हैं तो कंसेंट किन से लिया जाता है, ये भी आप याद रखो। मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी जो लागू कब हुआ था, वन नाइनटी सेवेंटी टू के अंदर हुआ था इम्प्लामेंट इम्प्लामेशन, और ये पार्लियामेंट में कब आया था, तो वन नाइनटी सेवेंटी वन के अंदर ये आया हुआ था। ठीक है, तो एमटीपी कंसेंट किससे लिया जाता है, तो आपका सभी का राइट आंसर है। और मैं भी अपना राइट आंसर बता देता हूँ कि सर एमटीपी करवाने के लिए वाइफ के ही कंसेंट ज़रूरी है, हस्बैंड के ज़रूरी नहीं है। कंफ्यूज नहीं होना, हस्बैंड की ज़रूरत नहीं है। अगर फीमेल अकेली जाके कह दे कि मुझे प्रेगनेंसी को कंटिन्यू नहीं रखना, मैं मुझे कोई दिक्कत है, तो वो प्रेगनेंसी के लिए कंटिन्यू नहीं रख सकती, वो एमटीपी करवा सकती है और हस्बैंड के साइन की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये बात आपको याद रखना। अगर कोई भी फीमेल 18 साल से कम उम्र की है तो फैमिली के जो गार्जियन है उनके साइन की ज़रूरत है, उनके साइन की ज़रूरत है। अगर 18 साल से ऊपर है, मेंटली हेल्दी है तो खुद साइन कर सकती है, और 18 साल से नीचे है और 18 साल से ऊपर है और मेंटली हेल्दी नहीं है तो भी गार्जियन साइन कर सकते हैं। ये बात आपको नोट में कर लेना है। ठीक है, तो एमटीपी के बारे में आपको अच्छी तरीके से पढ़ना होगा। ठीक है, लेके चलता हूँ आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि नोजोकोमियल इन्फेक्शन किसे कहा जाता है, क्योंकि इन्फेक्शन कंट्रोल क्या अपना चैप्टर है और इन्फेक्शन कंट्रोल से भी क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ये भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस है। तो नोजोकोमियल इन्फेक्शन किसे कहा जाता है, ए ऑप्शन कह रहा है कि सर क्रोनिक इन्फेक्शन को नोजोकोमियल इन्फेक्शन कहा जाता है, बी ऑप्शन कह रहा है कि सर हॉस्पिटल अक्वायर्ड इन्फेक्शन को नोजोकोमियल इन्फेक्शन कहा जाता है, सी ऑप्शन कह रहा है कि सर जो अनट्रीटेबल इन्फेक्शन होता है उसको बोला जाता है, डी ऑप्शन कह रहा है सर इसको सीवियर इन्फेक्शन को बोला जाता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने है कि नोजोकोमियल इन्फेक्शन किसे कहते हैं। तो मैं देख रहा हूं कि सभी फ्यूचर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर अपना राइट आंसर दे रहे हैं। जल्दी से जल्दी आप कमेंट करो कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा।
वेरी गुड, सभी सीएचओ ने अपना राइट आंसर दिया है कि सर नोजोकोमियल इन्फेक्शन उसे कहा जाता है। हॉस्पिटल अक्वायर्ड इन्फेक्शन को क्या कहा जाता है सर? नोजोकोमियल इन्फेक्शन कहा जाता है। जब एज एक सीएचओ किसी भी पेशेंट को अपने हॉस्पिटल में एडमिट करेगा, एडमिट करने के बाद 48 घंटे यानी 48 हॉर्स कंप्लीट होने के बाद किसी भी पेशेंट करके आया था कप और, और उसको क्या हो गया, यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गया, खांसी करके आया था और यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन लेके जा रहा है, तो वो क्या है, हॉस्पिटल अक्वायर्ड इन्फेक्शन है। वो क्या है, हॉस्पिटल अक्वायर्ड इन्फेक्शन है, क्योंकि आपने हॉस्पिटल में एडमिट किया और सीएचओ साहब ने क्या लगाया, कैथेटर लगाया और कैथेटर के एसोसिएट इन्फेक्शन हो गया तो उससे यूटीआई हो गया, तो ये नोजोकोमियल इन्फेक्शन है। और हेल्थ वर्कर से कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे डॉक्टर, नर्सिंग ऑफिसर, सीएचओ, तो उसको क्या बोला जाता है, आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन है बोला जाता है। ये भी एक टर्म आप नोट में कर लेना, उसको क्या बोला जाता है सर, आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन है बोला जाता है। तो I hope आप ये समझ गए अच्छी तरीके से, ठीक है। लेके चलता हूँ आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लेके चलता हूँ आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आया है आपकी स्क्रीन पे, ये रहा। और नेक्स्ट क्वेश्चन अपन आपको क्या कह रहा है कि most common hospital acquired infection कौन सा है। सीएचओ जब हॉस्पिटल के अंदर किसी भी पेशेंट को एडमिट करेगा तो सीएचओ को ज्ञान होना चाहिए कि हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होने पर पेशेंट को मोस्ट कॉमन कौन सा इन्फेक्शन हो जाता है। ए ऑप्शन कह रहा है कि सर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो जाता है, बी ऑप्शन कह रहा है सर कि उसको किडनी में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, सी ऑप्शन कह रहा है सर उसको ब्लेडर में प्रॉब्लम हो जाती है, डी ऑप्शन कह रहा है सर उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम हो जाती है। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। हॉस्पिटल अक्वायर्ड इन्फेक्शन में मोस्ट कॉमन कौन सा इन्फेक्शन है। और सभी साथी सीएचओ अपना कमेंट करो, जल्दी से जल्दी कमेंट करो ताकि आपका आंसर मैं देख रहा हूँ कि किन किसने कौन सा आंसर दिया है। रिग्रेट मत फील करो, आप कोई भी है ना ऐसा मत फील करो कि मेरा क्वेश्चन रॉन्ग हो रहा है, कोई नहीं है आपको जानने वाला। आप कमेंट करो, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा गलतियां करोगे उतनी गलतियों को आप सुधारने की कोशिश भी करोगे, ठीक है। तो hospital most common hospital acquired infection की बात करूं तो सभी बच्चों ने राइट आंसर दिया कि सर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है वो क्या है, most common hospital acquired infection है। तो I hope आप ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ गए, ठीक है। लेके चलता हूं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे ये। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको चीख चीख के बोल रहा है कि when the patient acquired infection during low immunity, किसी भी पेशेंट की क्या है सर, लो इम्यूनिटी है, यानी कि पेशेंट को क्या हो गया, कोई भी ऑटो इम्यून डिजीज है, यानी खुद की ओवन बॉडी, खुद की बॉडी खुद को ही डिजीज करने, हार्म करने लग जाए तो उसको बोलते हैं ऑटोइम्यून डिजीज। तो लो इम्यूनिटी की वजह से, जैसे कोई एचआईवी का इन्फेक्शन है, कोई क्रोनिक इन्फेक्शन है जिसकी वजह से लो इम्यूनिटी हो जाती है, तो उसके अंदर कौन सा इन्फेक्शन होता है? तो ए ऑप्शन कह रहा है सर क्रॉस इन्फेक्शन होता है, बी ऑप्शन कह रहा है आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन होता है, सी ऑप्शन कह रहा है सर अपॉर्चुनिटी इन्फेक्शन होता है, डी ऑप्शन कह रहा है नोजोकोमियल इन्फेक्शन है होता है। चार ऑप्शन आपके सामने, चारों के मैं अलग अलग टर्म आपको बताऊंगा, परंतु उससे पहले आप अपना राइट आंसर बताओ कि लो इम्यूनिटी के अंदर कौन सा इन्फेक्शन है होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, ठीक है। और मैं देख रहा हूँ कि सभी साथी CHO अपना राइट आंसर दे रहे हैं कि सर जब कोई भी पर्सन के अंदर लो इम्यूनिटी हो जाती है तो इनको इन्फेक्शन से लड़ने के लिए उसके शरीर में कोई ताकत नहीं है, जब ताकत ही नहीं है तो उसके अंदर इन्फेक्शन फैलने के लिए अपॉर्चुनिटी मिल गई किसको, वायरस को, तो उसको बोला जाता है अपॉर्चुनिटी का इन्फेक्शन। उसको क्या बोला जाता है, अपॉर्चुनिटी इन्फेक्शन बोला जाता है, क्योंकि उसको क्या मिल गया, अवसर मिल गया इन्फेक्शन को फैलाने के लिए। किसको मिल गया अवसर सर, बैक्टीरिया एंड वायरस को अवसर है मिल गया, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। क्रॉस इन्फेक्शन उसको बोला जाता है कि मान लो कि हेल्थ केयर वर्कर की वजह से, है ना, आया था टीबी करके और लेके जा रहा है एचआईवी करके, तो वो क्या हो गया, क्रॉस इन्फेक्शन है। आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन मैंने आपको बताया था, हॉस्पिटल अक्वायर्ड यानी कि हॉस्पिटल के अंदर हेल्थ केयर वर्कर की वजह से होता है आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन होता है। नोजोकोमियल इन्फेक्शन आपको भी बताया, हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होने के बाद 48 घंटे के बाद जो भी इन्फेक्शन होता है किसी भी पेशेंट को, उसको बोला जाता है नोजोकोमियल इन्फेक्शन। तो I hope ये चारों ऑप्शन आपके समझ में आ गए और आप अपना राइट आंसर दोगे, गलत नहीं करोगे जब CHO का एग्जाम है होगा, ठीक है। लेके चलते हैं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लेके चलते हैं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्या कह रहा है कि in infection disorder the period between exposure, यानी एक्सपोज हो गया कोई भी patient, and development of the disease, यानी डिजीज को डेवलपमेंट होने पर, है ना, साइन एंड सिम्टम शो करता है, तो उसको क्या बोला जाता है। यानी कि किसी भी एक पर्सन के अंदर ये बैठा और यहाँ से चल के इस पर्सन के अंदर क्या आ गया, डिजीज आ गया, और डिजीज आने के बाद जो साइन एंड सिम्टम शो करेगा, ठीक है, तो उस पीरियड को क्या बोला जाता है, इस पीरियड को बीच को क्या बोला जाता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता है। तो ए ऑप्शन कह रहा है कि इसको लेटेंट इंटरवल बोला जाता है, बी ऑप्शन कह रहा है लेटेंसी इंटरवल बोला जाता है, सी ऑप्शन कह रहा है सर इसको इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है, डी ऑप्शन कहता है इसको सर इसको वेटिंग पीरियड है बोला जाता है। क्योंकि आपको इजी एंड हार्ड दोनों क्वेश्चन ही आपको पढ़ना होगा, आपके सारे क्वेश्चन पे आपकी कमांड अच्छी होनी चाहिए, तब जाके आपको 3500 सीट के अंदर आपकी सीट मिलेगी। क्योंकि मेरे दोस्त सीट है अब की बार कम और कंपटीशन है अब की बार ज़्यादा, तो आपको मेहनत ज़्यादा करनी होगी, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा देखनी होगी और शेयर भी करनी होगी, ताकि मैं डेली आप इसे अच्छी से अच्छी क्लास लेके आऊँ ताकि आपको बेनिफिट है मिले, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप सभी ने दिया है और मैं भी अपना राइट आंसर दे देता हूँ। सर इसको क्या बोला जाता है? इंक्यूबेशन पीरियड है बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है? इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है। सी ऑप्शन इसका क्या रहने वाला है सर? राइट रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे क्या कह रहा है कि information related to health indicator into a community are collect by. जो भी आपके हेल्थ इंडिकेटर है जैसे I M R, M M R है ना, और जो चाइल्ड डेथ रेट, सब कुछ मोर्टालिटी की है जो कम्युनिटी के अंदर किससे कलेक्ट की जाती है, समुदाय के अंदर किससे कलेक्ट की जाती है जो भी डेटा है। तो ए ऑप्शन कह रहा है सेंसस के द्वारा, बी ऑप्शन कह रहा है सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के द्वारा, सी ऑप्शन कह रहा है by law reporting, lie reporting के द्वारा, डी ऑप्शन कह रहा है ऑल ऑफ the above के द्वारा। यानी कि सीएचओ का ही काम है ये हेल्थ रिपोर्ट को भेजना, आगे सेंड करना, क्योंकि सीएचओ एक कम्युनिटी के अंदर काम करेगा। कम्युनिटी के अंदर जितनी भी डिजीज़ हो रही है, जितनी भी इंडिकेटर हो रहा है, वो सीएचओ रिपोर्ट कलेक्ट करेगा, आशा बहन जी कलेक्ट करेगी और सीएचओ को रिपोर्ट देगी और सीएचओ आगे सीएससी और पीएससी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सेंड करेगा। तो आपको याद रखना चाहिए सर कि जितने भी हेल्थ इंडिकेटर है वो सब ऑल ऑफ द अबो, यानी सारी चीज़ से अपने कलेक्ट करेंगे। तो डी ऑप्शन इसके अंदर राइट रहने वाला है। सेंसस के द्वारा जो भी जनगणना है सेंसस के द्वारा जैसे है ना, उसको द्वारा कोई भी सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है अपनी जो एस आर एस वेबसाइट उसके द्वारा सही है। कोई भी ले रिपोर्टिंग यानी कि अपने नॉन हेल्थ वर्कर से अपनी कोई भी रिपोर्ट ले रहे हैं, जैसे एनजीओ हो गया या फिर सरपंच हो गया, ठीक है, उसके द्वारा। तो ये नहीं तीनों ऑप्शन सही है, तो डी ऑप्शन इसका अंदर है राइट है रहने वाला है। तो I hope आज वाली क्लास आपने अच्छी तरीके से देखी, इंजॉय की है। मेरे दोस्त मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। दिन रात पढ़ो, क्लास चाहे मेरी आधे घंटे की हो, परंतु आपके पास बुक है, जितनी भी बुक है उसको पढ़ दो। हमारी जितनी भी प्रीवियस क्लास है उसको क्लास को देख तो देख लो, ठीक है। और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मैं नई क्लास लेके आऊँ जल्दी से जल्दी और आपको क्या मिल सके सर, बेनिफिट मिल सके। तो I hope आप आज वाली क्लास से आपको इंजॉय लिया है और आपने बहुत कुछ सीखा है। आप मेहनत करो दिन रात, आपके पास टाइम नहीं है, आज आपके पास एक महीना है, सोना छोड़ दो, खाना छोड़ दो, पीना छोड़ दो, केवल एक ही चीज़ माइंड में आनी चाहिए, मुझे लगना है तो सीएचओ लगना है। खाना पीना आप लिमिट का करो, छोड़ना का मतलब ये है कि थोड़ा खाओ और आप सीएचओ की तैयारी करो, ठीक है। तो I hope आपको क्लास समझ में आई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।